हलो एंड वेलकम टो सपरशिवानी चैनल एंड दिस इस दे क्लास ओफ कुकिंग फूद सबसे पहले हम यहाँ पर एक मिक्सिंग बोल ले लेंगे और इसमें हम आट करेंगे दो कप मैदा आप इसे गेहूं के आटे से भी प्रिपेर कर सकते हैं वन टी स्पून हम यहाँ पर डालेंगे सॉल्ट यानि की नमक हाफ टी स्पून हम एड करेंगे यहाँ पर बेकिंग सोडा और वन टी स्पून यहाँ पर हम एड करेंगे बेकिंग पावडर और इसके बाद हम यहाँ पर 1 tablespoon यहाँ पर add करेंगे powder sugar आप यहाँ पर normal चीनी का भी इस्तमाल कर सकते हैं यह PCV चीनी है और इसके बाद 1 tablespoon यहाँ पर हम add करेंगे honey यानि कि शहर इसे add करने से हमारी जो dough का fermentation है वो ज़्यादा तेजी से होता है इसलिए आप इसे ज़रूर add करें और इसे हलकी सी मिठास भी आ जाती है तो इसे हम एक बार अच्छे से mix कर लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर एक बड़ा चमच refined oil add करेंगे अब हम इसमें दही को mix करके इसे अच्छे से नीट करेंगे क्योंकि हम इसे बिना इसके बना रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर हम दही का इस्तवाल करेंगे अपने हाथों से अच्छे से mix करेंगे इसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दो को sticky बनाया है आपको भी ऐसे ही बना लेना है और अब हम इसमें फिर से refined oil add करेंगे और इससे अच्छे से चिकना करेंगे और इस डो को मैंने यहाँ पर चिकना कर लिया है अब हम इस डो को half an hour के लिए cover करके ऐसे ही छोड़ देंगे और इसके set होने के बाद हम आगे की process करेंगे और आदे गंटे हो चुके हैं और अब हम इसे चेक करेंगे कुछ इस तरह हमारा डो हो गया है यहाँ पर और आप देख सकते हैं मैं बहुती sticky सा डो बनाया था और यह हमारा डो लगभग चिकना हो चुका है तो इसे हम बोल से बाहर कर लेते हैं और इसे counter पर रखेंगे अब हम counter पर थोड़ा सा मैदे को स्प्रिंकिल करेंगे अब हम इस डो को हलका सा नेट कर लेंगे अब हम size के according इसे उतने ही portion में डिवाइट करेंगे अगर आप बड़े size का यहाँ पर कुछ भी बनाना चाते हैं तो यहाँ पर आप इसे two portion में डिवाइट करेंगे और अगर आप छोटे size के बनाने चाते हैं तो आप इसे four portion में कट कर लेंगे तो अब हम इसे four portion में कट कर लेते हैं और इसे अलग कर लेंगे आप देख सकते हैं चार portion में मैंने divide कर लिया इसे अब हम बाकी की रख देते हैं और एक को हम रख लेंगे अपने पास बाकी को हम cover करके रख देंगे ताकि यह dry ना हो किसी भी bowl में यह देखिए मैंने इने रख दिया है और इसे cover भी कर देंगे तो कैसे इसे हमें preheat mode लगाना है वैसे मैं आपको बता चुकी हूँ लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पर फिर से बता देती हूँ इसको आपको 180 degrees set करने के लिए आप यहाँ पर grill plus convection बटन को एक बार प्रेस करेंगे और आप यहाँ पर देखेंगे कि डिस्प्ले में convection लिख कर आने लगा है और इसके बाद क्योंकि हमें 180 degrees centigrade का temperature set करना है preheat के लिए तो यहाँ पर हम 8 number प्रेस करेंगे और आप देख सकते हैं 180 degrees centigrade यहाँ पर लिख कर आने लगा है यानि कि यह हमारा 180 degrees centigrade temperature है जिसे हमें यहाँ पर preheat करना है अब हम जैसे यहाँ पर start बटन प्रेस करेंगे हमारा oven यहाँ पर preheat होना शुरू हो जाएगा तो चलिए इसे हम preheat कर लेते हैं और अब हम आते हैं एक single dough में अब हम इसे दो unequal portion में divide करेंगे यानि कि एक हम छोटा यहाँ पर लेंगे और एक बढ़ा लेंगे तो इसे two portion में यहाँ पर divide कर लेंगे यह दिखें यह बड़े size की है और यह छोटे size इसे हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और छोटे size वाली को भी ऐसे फोल्ड कर लेंगे तो अब हम इने बेलेंगे एक हमें यहाँ पर पतला size का बेलना है और एक हमें यहाँ पर मोटे size का बेलना है तो हम दोनों को बेल लेते हैं बारी बारी और फिर इससे पीजा बनाते हैं तो ह तो आप देख सकते हैं मैंने याप पर बड़े साइस का बेल लिया है इसे तो अब हम इसे इस बेकिंग डिश की उपर रख लेंगे अभी यह अने वेन है अभी हम इसे बराबर कर लेंगे इसे चारो तरफ स्ट्रेच कर देंगे बराबर से और अभी हम इस बेस के ऊपर मुलिला चीज जो हमने ग्रेट करके रखी है उसे इसके ऊपर आट करेंगे इसको हमें सेंटर पर आट करना है आप चाहें तो यहाँ पर homemade cheese का भी use कर सकते हैं क्योंकि मेरे पास mozzarella cheese थी तो मैं यहाँ पर use कर रही हूँ ऐसे तो इसको इसके center पर हम रख लेते हैं तो यह मैंने cheese को इसके उपर रख दिया है तो अब हम यहाँ पर जो छोटा portion था जिसे मैंने dough से अलग किया था उसे हम roll करेंगे तो इसे भी हम ऐसे ही पतले shape में इसे हम roll कर लेंगे जैसे एक पतली रोटी होती है वैसे ही इसे हम roll कर लेंगे तो इसे मैंने रोल कर लिया है, तो अब हम इसे उसी पिज़ा base की उपर рख लेंगे इसे कैसे करना है, आप देख लीज़े, ये रहा हमारा पिज़ा, तो अब हम जो हमने पतली रोटी shape में बनायी है, उसे इसकी उपर cover कर देंगे इस चीज को और इसे हमें स्ट्रेच करेंगे तो कि ये स्रिंक हो जाता है मैदा ताकि हमारी चीज अंदर अच्छे से कवर हो जाए तो ये देखिए मैंने चीज को इसमें अच्छे से कवर कर दिया है और इसे एक बार अच्छे से प्रेस कर देंगे ऐसे यहाँ पर हलका सा वाटर को हम अप्लाई कर लेते हैं ताकि यह अच्छे से चिपक जाए तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से फोल्ड कर दिया है हमारा चीज बस पीजा का जो पीजा बेस है वो अच्छे से त्यार हो गया है तो अब हम इसमें जैसे बाकी सारी टॉपिंग करते हैं वैसे ही करेंगे आपके पास जो भी वेजेटेबल हो आप यहाँ पर टॉपिंग कर सकते हैं तो इसे टॉपिंग कर लेते हैं एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है यहाँ पर, आपको यहाँ पर इस पिजाबेस में ओईल या बटर अभी नहीं अपलाई करना है, अगर आप इसमें ओईल या बटर अपलाई कर देंगे, तो यह पकने से पहले ही इसका क्रस्ट जो है वो ब्राउन होने लगेगा, इसे क कि मैंने यहाँ पर बटर अपलाई नहीं किया है आपको भी simply इसके उपर पिजा सॉस को अपलाई करना है तो चलिए पिजा सॉस को अपलाई कर लेते हैं आप इस पिजा सॉस की रेसिपी आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं यह homemade पिजा सॉस है और इसकी साथ ही हम यहाँ पर टोमैटो किचप आड़ करेंगे और इसे हम अच्छे से स्प्रेट कर लेंगे और फिर से हम यहाँ पर चीज आड़ करेंगे कोटेज चीज आड़ करेंगे ओनिया एड़ करेंगे इस साइड हम दूसरे शेप में कटी हुई ओनियान्स को रखेंगे ताकि ठोड़ा डिफरेंट सामारा पिज़ा लगे देखने में और अब हम स्वीट कॉन्स आड़ करेंगे मैंने याँ पर एक ही साइड सूट कॉन्स को याड़ किया है और इसके दूसरे साइड को हम ओलिव से सजाएंगे चीज स्प्रेंकिल कर देंगे अब इसके उपर पिज़ा और और पिज़ा चिली स्प्रेंकिल करेंगे अगर आप चाहे तो मैं इसका ओनलाइन परचेस करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी आप इसे परचेस भी कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है इस ओरिग्यानो का तो चली इसे स्प्रेंकिल कर लेते हैं आप चाहे तो इसे बाद में भी स्प्रेंकिल कर सकते हैं चिली फ्लेक्स तो हमारा oven अच्छे से preheat हो चुका है तो चलिए इसे bake कर लेते हैं oven में ढालकर इसे bake करने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर grill plus convection बटन को एक बार प्रेस करेंगे अगर आपके oven में convection mode है तो आप इसे convection mode पर bake करें क्योंकि इस oven में केवल grill plus convection mode है तो इसे हम grill plus convection option यहाँ पर select करेंगे तो इसे हम एक बार प्रेस करेंगे पिज़ा के लिए 180 degree सबसे best temperature होता है तो यहाँ पर 180 degree हम select कर लेंगे आप केवल convection mode पर ही इसी temperature को select कर लेंगे बस time आप थोड़ा increase कर सकते हैं grill plus convection mode के comparison में अगर आप grill plus convection mode पर पिज़ा को bake करते हैं इसे जो हमारी vegetables हैं वो अच्छे से grill हो जाती है तो इसलिए आप यहाँ पर grill plus convection mode पर ही पिज़ा को bake करेंगे तो इसे हमारा पिज़ा बहुत ही अच्छा bake होगा आप इसे convection में भी bake कर सकते हैं तो अब हम यहाँ पर time set करेंगे और यहाँ पर हम time यहाँ पर 10 से 12 minute select करेंगे यानि कि 12 minute हम enter कर देते हैं फिर उसके बाद हम इसे need के according इसे check कर लेंगे और इसे बाहार निकाल लेंगे तो one press करेंगे two zero zero आप देख सकते हैं मैंने 12 minute कहाँ पर time set किया है आप भी ऐसे ही temperature को set कर लें लगभग इसी temperature पर आपका जो pizza है वो अच्छे से bake हो जाएगा और इसका जो pizza base है वो भी अच्छे से cook हो जाएगा तो अब हम start button प्रस करेंगे और इस pizza को अच्छे से bake कर अगर आप इसे cable convection mode पर bake कर रहे हैं तो आप इसे 2-3 minute time को increase कर लें यानि कि आप 12-15 minute इसे आप bake कर लेंगे आप देख सकते हैं हमारा pizza यहाँ पर अच्छे से bake हो चुका है तो इसे हम बाहर कर लेते हैं हमारा pizza base भी अच्छे से cook हो चुका है और उपर vegetables भी अच्छे से cook हो चुकी है तो चलिए इसे अब हम serve करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा pizza base यहाँ पर अच्छे से cook कर दिखाती हूं बहुत ही चीजी है यह पिज्जा को कि हमने चीज का इस्तमाल बहुत जादा किया है इसमें